अब जो सीरीज बना रहे हूं उसमें क्रोक्षिट सिंबल्स बनाना सिखाऊंगी कि उनको कैसे समझा जाए क्योंकि ये बहुत सारी डायग्राम्स में यूज होता है सबसे पहला सिंबल जो होता है बहुत कॉमन होता है ये चीन जो इस तरह एक सर्कल या ओवल से रिप्रेजेंट हुआ होता है और इसको बनाने का तरीका बहुत ही आसान है ये सबसे खाने का मकसद मेरा ये है कि वो लोग जो सिंबल्स नहीं समझ पाते जो डायग्राम्स नहीं पड़ पाते उनके लिए बहुत ही आसानी होगी जैसे चीन स्टार्ट करने के लिए बहुत सारे तरीके हैं कुछ लोग इस तरह स्टार्ट करते हैं यूँ करके इस तरह होग को अंदर से पास किया और इस तरह करते हैं बहुत अलग डिफरिंट तरीके हैं कुछ लोग इस तरह स्टार्ट करते हैं मैं जिस तरह स्टार्ट करती हूँ वो है इस तरह हूख रखा इसको एक टर्न दिया और फिर एक बल देकर इस तरह निकाला चेंड बनाने के लिए हम यार्ण को इस तरह लपेतेंगे और इसमें से निकालेंगे लपेतेंगे निकालेंगे बल देंगे मतलब निकालेंगे बल देकर सिंपली इसमें से निकालेंगे बल देकर सिंपली निकालेंगे ये कहलाती है हमारी बेसिक चेंड मेरा मकसद है कि सब लोग इजी ली डाइग्रेम्स को समझ माँए और जिनको ये प्राब्लम होती है चेन क्या है, स्लिप स्टिच क्या है डबल क्रोशे क्या है ये सब लोग समझ माँए चेन बनाने के बाद ये हमने चेन जो होता है इसका सिंबल ये होता है अब हम आते हैं स्लिप स्टिच की तरफ जो के एक डॉट से रिप्रेजेंट होता है स्लिप स्टिच बनाना बहुत ही आसान है हमने चेन के अंदर हूप को पास किया बल दिया निकाला और इसमें से भी निकाला मैं फिर बताती हूँ, चेंड के अंदर हूप को पास किया, बल दिया, निकाला और असमे से बने का चेंड के अंदर हूप को डाला, बल दिया और निकाल दिया, इस तरहां बनाया जाता है Slip Stitch Slip Stitch कुछ, बहुत ही आसान है और बहुत साही चीदों के लिए यूज होता है, कुछ इस तरहां का Slip Stitch लगेगा तेंक यू फो वोचिंग, अलाफिस